बात कर रहे है रेनु का शुगर की आज की दिन की बात करें तो एक परसंट टक की गिरावट के साथ हम देख सकते हैं इस वक्ति स्टॉक 46.75 पेसे पर ट्रेट करता नजर आ रहा है रिजेक्शन के बात जहां से इससे पहले स्टॉक ने दो दफ़ा सपोर्ट लिया था 46 का लेवल उसी सपोर्ट से एक जम्प आया अगेन गिरावट आई तो अपने लोग को ब्रेकड़ॉन नहीं किया देख सकते हैं 46 के सपोर्ट के ऊपर स्टॉक आमको फिलहाल काम करता नज रही है 52 के लेवल से तो आगर नीचे की और 46 का सपोर्ट ब्रेकड़ॉन करता है रेनु का तो ऐसे कंडिशन में 44 का लेवल इसका तगडार इंपोर्टन सपोर्ट रहेगा 44 के ओपर जब तक है तब तक आफ साइट के चांस बने हुए लेकिन हम देख सकते हैं 50 के लेवल को ब्रेकड के सस्टेन नहीं हो पाया रिजेक्शन लेकर गिरावट देखने के लिए मिले तो अब यहां से अगर जंप आता है बॉन्स बैक दिखाया था तो 48 का लेवल अगर ब्रेकड कर जाता है तो 50 तक का जंप दिखा सकता है लेकिन 50 का लेवल इससे पहले भी हम डिसकस क कर चुके है कि मेजर रेजिस्टंस है 50 के लेवल का ब्रेकड इंपॉर्टन है लगातार तेजी के लिए अगर रेनु का शुगर बॉन्स बैक करके 50 के लेवल को ब्रेकड करता है इसके ऊपर सस्टेन होता है तो वैसे कंडिशन में फिर यहां से लगातार अफसाइड डिका सकता है तो यहां फिलाल थोड़ा सा इंतिजार करना है इस टॉक को 50 के लेवल का ब्रेकड करने देना है वीडियो एजुकेशन परपस के लिए हम कोई बाइस हेल या होल्ड की सला नहीं दे रहे हैं अगर आप डिमेट अकॉंट ओपन करना जाते हो तो डिस्क्रेप्चिन में दी गई लिंक से कर सकते हो